हाय एवरीवन एंड अस्सलाम वालेकुम कैसे आप सब लोग? सो, बहुत टाइम के बाद वीडियो आ रही है। मतलब आई थिंक um, कुछ uh, एक दो हफ़्ते हो गए जब से मैंने कोई भी वीडियो नहीं डाली है या फिर नॉट एक दो हफ़्ते मुझे लगता है दो तीन हफ़्ते हो गए। तो या आई मीन मैं थोड़ी सी uh, सही भी नहीं थी मेरी uh, मतलब तबीयत अल्हम्दुलिल्लाह अभी काफ़ी सही है। तो या तो आई थॉट कि चलो ठीक है यार अभी थोड़ा कुछ बना लेते हैं। तो आज का आज जिस चीज़ पे मैं बनाना चाहती हूँ it's it's how to get out of the hard times you know यार मैं कोई फ़िलासफ़र नहीं हूँ या फिर कोई प्रोफेसर नहीं हूँ तो जो कि मैं अच्छी तरीके से बता सकूँ कि क्या करना चाहिए या फिर क्या नहीं करना चाहिए in order to get out of these hard times harsh times या फिर जो हमें टाइम ऐसा लगता है कि यार अब तो बस ख़त्म ही हो गई है सारी दुनिया अब तो मतलब कुछ भी नहीं हो सकता। uh, पर मुझे ऐसा लगता है कि यार ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। um, अब मैं अपना बताती हूँ कि मुझे किस चीज़ ने हेल्प करी इस चीज़ से बाहर आने में। हालाँकि अभी भी बहुत आ, मतलब मुझे काम करना बाकी है। I need to develop more and more self control on myself I need to control my thoughts my emotions अभी बहुत कुछ करना बाकी है बट अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी हद तक आ, मैं सही फील कर रही हूँ अब। तो जो कि पहली बात है ना यार अब कुछ लोग बोलेंगे कि that you are very religious और you are this you are talking this और you are talking that but जो कि सच बात है मैं वही चीज़ बताना चाहती हूँ। तो आ, ऐसा है कि यार आ, मैं बहुत आ, मतलब बुक्स तो मैं पढ़ती थी I used to read lot of self help books तो ठीक है ना? तो जब मैं वो सेल्फ हेल्प बुक्स पढ़ती थी ना तो उसमें मतलब उसमें हमेशा ये बात कही जाती है कि that you are in control you can control everything you can control each and every situation you can do this you can do that बिल्कुल सही बात है हम कर सकते हैं बट कहीं ना कहीं यार मेरे में जो आई वुड से मतलब अल्लाह ना करे नौज़बिल्ला मुझे ऐसा लगने लगा था कि यार शायद अल्लाह सुब्हानहू व तआला है ही नहीं बस मैं ही एक हूँ जो हर कोई चीज़ कंट्रोल कर सकती हूँ राइट तो उस चक्कर में यार मतलब एक एक बहुत बड़ा हिट एक वो सेटबैक नहीं बोलते वो चीज़ मुझे फेस करनी पड़ी जब मुझे रियलाइज़ हुआ कि नहीं मैं खुद ही सब कुछ कंट्रोल नहीं कर सकती हूँ। There is a super power that is you know that is residing in the heavens और ऑन द स्काई और वेर एवर जहाँ पे भी है he is controlling each and everything अब आप जिसमें भी मानते हैं तो हमें यू नो एक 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 चीज़ हमें uh, जो हमें एक एक स्टैंड स्टिल रखती है या फिर हमें एक uh, एक मतलब हम अपना बेस्ट देते हैं और फिर हम छोड़ते कि चलो ठीक है यार अल्लाह सुबहाना व तआला कंट्रोल में और उन्हें पता है कि किस तरीके से वो हम अपना बेस्ट देंगे और फिर छोड़ देंगे। इत्मीनान रहता है दिल को कि वो हमारे साथ है और हमें फिर और कुछ करने की ज़रूरत नहीं है।
तो मैंने क्या गलती करी थी, मुझे ऐसा लगने लगा था कि बस मैं ही सब कुछ कंट्रोल कर सकती हूँ, मेरे तक ही सब कुछ है। मैं मतलब बहुत अजीब तरीके से मैं बहुत रिलीजन से भी दूर चली गई थी। ऐसा मुझे लगने लगा था कि यार ऐसा कुछ है नहीं, या फिर कुछ भी जो भी मैं करूँगी मुझे कोई देखने वाला है नहीं या फिर करने वाला है भी नहीं। वैसे कुछ गलत मैं नहीं कर रही थी, बट मेरे दिमाग में ऐसे थॉट्स पनप रहे थे कि जो भी कुछ है I can control it, I am the supervisor, I I know what to do, what what not to do, right. वो जो एक गॉड का कॉन्सेप्ट है, वो जो स्पिरिचुअलिटी का कॉन्सेप्ट है, वो काफ़ी कम हो गया था मुझमें। तो मुझे ऐसा लगता है कि अब जब से ये सब चीज़ें मेरे साथ होने लगी है, मेंटली मैं काफ़ी मतलब काफ़ी मुझे एक ब्रेकडाउन फेस करना पड़ा। मैं काफ़ी इरिटेटिंग हो गई थी बहुत। काफ़ी सारे लोगों ने मेरी हेल्प करी, जैसे मेरी best friend Tanzeel, I mean thank you so much यार, तुम इतनी परेशान थी, you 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 were sending me gifts, you were calling me consistently, and Ekta थी, uh, तो you guys were with me इस uh, बुरे टाइम पे, तो थैंक यू सो मच यार। एंड मैं मुझे ऐसा लगता है कि यार, और मेरी मेरे पेरेंट्स, मेरी माँ या फिर वो मेरे साथ थी, मैंने उनके साथ शेयर किया, वो भी बहुत परेशान होती थी जब मैं उनको बोलती थी कि मुझे ऐसे हो रहा है, मुझे वैसे हो रहा है। But at the end of the day मैंने रियलाइज़ किया कि यार मैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला से बहुत दूर जा चुकी हूँ। मतलब मुझे ऐसा लगा था कि यार I need to revive myself, I need to revisit the things that I have left a long ago. तो और जिस चीज़ ने मुझे बहुत ज़्यादा हेल्प की, that is this book, it's Light Upon Light by Nurfadhilahwahid. बहुत ही अच्छी किताब है यार, मैंने काफ़ी सारे पेजेस के पढ़े हैं, ऑलमोस्ट नाइनटी नाइन्टी थ्री पेज मैंने पढ़ लिए इसके, अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये जो किताब है ना यार, इसने मुझे बहुत कुछ सिखाया कि वे ऑफ लाइफ किस तरीके से जिया जाता है, किस तरीके से अल्लाह सुब्हानहू व तआला पे हमें you know एक फेथ रखना है, या फिर जिसमें भी आप मानते हैं उसमें आपको फेथ रखना है कि that there is some power you know that is beyond our imagination, that is beyond our capabilities, और हमें उस पर ट्रस्ट रखना ही रखना है। I think my faith means everything to me. I mean हाँ मतलब ऐसे तो मैं ज़ुबान से बोलती थी कि हाँ यार सब ठीक हो जाए, बट मुझे ऐसे अंदर से लगता था कि यार नहीं, अंदर से शायद है ही नहीं, कुछ भी नहीं है, मतलब अल्लाह सुब्हानहू व तआला नहीं है, नौज़ुबिल्लाह, मैं मैं ऐसा सोच रही थी। And I am admitting this. मतलब था, ज़ुबान से मैं बोलती थी कि हाँ सब कुछ, लेकिन मुझे अंदर से वो चीज़ नहीं थी। अंदर से मुझे ये ये जबकि हमें पता है कि जब तक अल्लाह सुब्हानहू व तआला ना चाहे नोबडी कैन हार्म यू, मतलब एक पत्ता तक भी नहीं हिल सकता। मैं अभी आपसे बात कर रही हूँ, अगर अल्लाह सुब्हानहू व तआला चाहे तो मेरी बोलती बंद हो सकती है। So everything is in control, he is in control of everything, right.
तो वो चीज़ को रिवाइव करने में this book has helped me a lot. अगर आप चाहते हो, आपके साथ भी आपको ऐसा फील हो रहा है कि you know you are you are getting the signs कि आपको अच्छा नहीं लगता, आप इरिटेट हो रहे हो, आपको अजीब से थॉट्स आ रहे हैं दिमाग में, आपके साथ अजीब चीज़ें हो रही है, then it's the time to uh, revive your iman, revive yourself, revive uh, what you think, revive your faith, your thoughts, your emotions. It's very important. और वो चीज़ तभी हो सकती है uh, जबकि I think वो एक नफ्स होता है, मतलब नफ्स I think is human mind. मैंने थोड़ा बहुत सर्च किया था, एक्चुअली मुझे ज़्यादा पता नहीं है बट थोड़ा बहुत मैंने सर्च किया था, तो उसको कंट्रोल करना बहुत important है। I think that is only possible when we learn more and more of our religion of Islam, of the knowledge of Quran, then only we can control it. Otherwise to control it is very very uh, you know difficult. Uh, तो वो सब चीज़ों से भी मुझे हेल्प हुई और मुझे ऐसा लगता है कि यार जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपके साथ है तो फिर आपको किसी भी चीज़ से डरने की ज़रूरत नहीं है। बट हाँ, और फिर यार और फिर कुछ फ़ेज़ होता है आपके लाइफ में जो आपको लगता है कि शायद हम ना कर पाए या फिर कुछ हो सकता है, ऐसा कुछ भी नहीं है यार। डर डर लगता है, डर सबको लगता है, मुझे भी डर लगता है, इनफैक्ट सबको लगता है। बट उस उस डर के आगे हमें you know डर के डर को हमें हराना है, जबकि हम अपना बेस्ट देंगे इंशाल्लाह। आप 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 जिस भी एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर करें, आप अपना बेस्ट दीजिए और फिर रेस्ट लीव टू अल्लाह सुब्हानहू व तआला। He is all knowing, all merciful, he will take care of the things. हम अपने एफर्ट जब पुट इन करेंगे तो obviously he will give us the best जो हम डिज़र्व करते हैं। तो uh, मुझे ऐसा लगता है कि यार जब हम ऐसे करते हैं तो half of our problems get vanished, you know solutions आने शुरू हो जाते हैं, आने हो जाते हैं। और मुझे ऐसा लगता है कि जब हम uh, अगर हम प्रॉब्लम्स पे ज़्यादा फोकस करते हैं तो problems become much more, they they arise, they add up, and if we try to focus on the solutions then our problems you know seem to be very little और उनका ज़्यादा इम्पैक्ट भी नहीं होता है हम पे। तो इसलिए हमें uh, हमें हमेशा कोशिश करनी चाहिए कि हम सल्यू अगर कोई प्रॉब्लम आती भी है तो हमें सल्यूशंस देखने चाहिए और सल्यूशंस भी हमें तब देखने चाहिए जबकि हमें ये सोचना चाहिए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमेशा हमारे साथ है, वो हमारे साथ कुछ गलत नहीं होने देंगे। जब हम किसी के साथ गलत नहीं कर रहे हैं तो वो भी हमारे साथ कुछ भी गलत नहीं हुआ, हमें कभी भी अपसेट नहीं करेंगे। तो या ऑनेस्ट रिव्यू था ये मेरा कि किस चीज़ ने हेल्प करी मुझे या फिर कौन सी ऐसी चीज़ है जिसने मुझे ये मतलब थोड़ा बहुत भी थोड़ी मेरे दिल को तसल्ली दी कि यार जो कि मैं नेगेटिविटी की तरफ जा रही थी या फिर जो ऐसे इमोशंस थे जो कि मुझे बहुत परेशान कर रहे थे। तो जब मैंने थोड़ा बहुत अपनी तरफ से भी थोड़े बहुत जानने की कोशिश करी, थोड़ी बहुत रिसर्च करी, एक किताब पढ़ी, तो मुझे भी वो जो मेरा फेथ था जो कि कहीं ना कहीं जो मेरी सोल जिस चीज़ के लिए क्रेव कर रही थी वो भी थोड़ी ऐड अप हो गई और मुझे अब काफ़ी अच्छा लगने लगा है।
एंड या जैसे कि मैंने बोला कि half of the problems get vanish जब हम अल्लाह सुबहाना व तआला पे अपना ट्रस्ट ले ऑन करते हैं और फिर सब चीज़ें ठीक हो जाती है। तो आपके साथ भी अगर प्रॉब्लम्स है, कुछ भी है, इंशाल्लाह सब ठीक हो जाएगा। Put your trust in अल्लाह सुबहाना व तआला। ऐसा कभी भी मत सोचे कि हम ही सब कुछ कर सकते हैं, मैं ही सब कुछ कर सकती हूँ, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। There is someone at the top of us uh, who is controlling all the things and without which we can't do anything. हमें अपना बेस्ट ज़रूर देना है but rest is up to him. वो अगर चाहेंगे तो ऑब्वियसली um, हमारी हेल्प करेंगे और वो जो भी फ़ैसला करेंगे वो हमारे हाथ, वो हमारे हित में होगा, वो हमारी बेटरमेंट के लिए होगा, हमारे लिए कुछ भी गलत नहीं होगा। So we have to accept his decree, his result और उसी में खुश रहना है। Okay, and thank you so much. Be motivated, think positive, don't think negatively, and uh, be make your make Allah subhanahu wa ta'ala best friend. So he is always there to help us, to you know to guide us. और um, हम जितना उनकी तरफ, हम एक कदम उनकी तरफ जाते तो वो दस कदम हमारी तरफ आते हैं। So we should not be sad and yeah and don't think दूसरे लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं, ऐसा बिल्कुल भी मत सोचो। बस अल्लाह सुबहाना व तआला आपको आ, आ, को अपना दोस्त बनाओ और उनसे शेयर करो बातें, उनके सामने रो, इंशाल्लाह वो ज़रूर हमारी हेल्प करेंगे और हमारी सारी प्रॉब्लम सॉल्व कर देंगे। Okay, so thank you so much. और मुझसे कुछ कहना चाहते हैं, I am available on LinkedIn, I am available on Instagram. Instagram पे मैं ज़्यादा एक्टिव नहीं हूँ, but yeah I am very much active on LinkedIn. There we can connect and we can talk. Okay, bye bye, thank you so much and I love you all. Good night.